हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज की वीडियो में। आज की वीडियो में बात करेंगे जो कि मैं आपको EVS करवा रहा था NCERT बेस पर, जो कि हमने Class 4th की EVS की बुक से स्टार्ट कर दिया था। अगर आपने वीडियोस देखी होंगी तो आपको पता होगा, नहीं देखी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने पूरा चैनल के जो आपका EVS की प्लेलिस्ट है उसका लिंक दे रखा है, वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हो, जो कि आने वाले CTET exams को आपको क्रैक करने में आपकी पूरी की पूरी मदद करेगा। ओके, तो आज हम बात करेंगे उससे आगे वाले चैप्टर की। तो इस वीडियो का आप एंड तक देखते रहेगा, आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है दीपक, आप देख रहे हो DK Gupta online videos for government exam. चलिए शुरू करते हैं। तो ये है आपकी Class 4th की EVS की विषय सूची। इससे पहले हमने क्लास थर्ड की EVS कंप्लीट कर ली थी, अगर आपने देखी होगी तो आपको पता होगा। ओके, तो Class 4th के हमने शुरू के दो चैप्टर कर लिए थे। आज हम बात करेंगे Class 4th के थर्ड चैप्टर से, जो कि हमारा क्या है, नंदू हाथी से स्टार्ट करेंगे। ओके, तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये है आज का हमारा थर्ड चैप्टर नंदू हाथी। अब हाथी का चैप्टर देखकर आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर आपको सारी की सारी की जानकारी किस चीज़ के बारे में मिलने वाली है, हाथियों के बारे में मिलने वाली है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। यहाँ से काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके पूछे जा चुके हैं। ओके, जैसे कि पहला यहाँ पर देखो लिख रखा है कि अध्यापक के लिए, कि अध्यापक को ये जानना चाहिए कि वहां पर उसको बताने के लिए क्या बताया जा रहा है, रिलेशनशिप के बारे में बताया जा रहा है कि नानी माँ, माँ की माँ, बच्चों से पूछें कि वह अपनी माँ की माँ को क्या कहते हैं। कई बार कोई अम्मा बोलता है, कई नानी बोलता है, कोई नानी माँ बोलता है, तो वो अपनी नानी माँ या फिर अम्मा जिसी भी लैंग्वेज में बोल सकता हो। तो बच्चों से ये पूछना चाहिए कि आप अपनी माँ की माँ यानी कि नानी को किस नाम से जानते हो। इससे क्या होगा, बच्चों के बीच में रिलेशन के बारे में जानकारी मिलेगी कि कौन सी किसको क्या कहा जाता है, चाचा चा ताऊ, चाची भाभी, नानी नाना, दादा दादी, किसको क्या किस किस नाम से जाना जाता है और किस बात में रिलेशन है, उस चीज को समझने में बच्चे को मदद मिलेगी। ओके, नीचे आपको कुछ चित्र दे रखे हैं हाथियों के बारे में और यहाँ पर कुछ हाथियों के बारे में मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बोल रखे हैं। क्या है वो आपके पॉइंट एक बार समझ लेते हैं। लिख रखा है देखो, क्या तुम जानते हो, क्या जानते हो कि एक बड़ा हाथी एक दिन में 100 किलो से ज्यादा पत्ते और झाड़ियां खा लेता है। हाथी बहुत कम आराम करते हैं, एक दिन में वो केवल 2 से 4 घंटे ही सोते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। एक दिन में एक बड़ा हाथी 100 किलो से ज्यादा पत्ते या झाड़ियां खा लेता है, एक दिन में वो 2 से 4 घंटे ही सोता है और हाथी को पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है। इससे उनके शरीर को क्या मिलती है, तो ठंडक मिलती है, इसलिए वो कीचड़ और पानी में खेलते हैं, क्योंकि हाथियों को क्या नहीं आता, पसीना नहीं आता, जिसके कारण उनके शरीर को ठंडक पहुंचाने के लिए वो क्या करते हैं, वो मट्टी में लौटते हैं, कीचड़ में, या फिर पानी से अपने आप को नहलाते हैं, जिससे उनके शरीर को ठंडक मिल सके। ओके, और वैसे भी जो हाथी के कान होते हैं, यानी कि जो उसके कान भी होते हैं, वो पंखे की तरह होते हैं, जो कि गर्मी लगने पर हाथी अपने कान हिलाकर हवा करते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि कुछ मेन इंपॉर्टेंट बात है जहां से आपके क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं। तो मेन हाईलाइटेड पॉइंट जो मैंने आपको बोला कि एक दिन में एक हाथी जो कि वयस्क होता है वो 100 किलो से ज़्यादा पत्ते और झाड़ियाँ खा लेता है, दिन में 2 से 4 घंटे ही सोता है, कीचड़ में या पानी में खेलना पसंद करता है क्योंकि जिससे उसका शरीर क्या हो, ठंडा हो सके, ठंडा वो महसूस कर सके। ओके, चलिए आगे देखो यहाँ पर क्या लिख रखा है कि सिर्फ 3 महीने के हाथी के जो बच्चे का वजन होता है वो कितना होता है, वो लगभग लगभग 200 किलो यानी कि 2 क्विंटल होता है। 1 क्विंटल 100 किलो होता है, ध्यान रखिएगा। तो अगर आपसे पूछा जाए कि 3 महीने हाथी के बच्चे का वजन कितना होता है तो लगभग लगभग 200 किलो होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछे जा चुके हैं, ध्यान रखिएगा। ओके, चलिए आगे की तरफ चलते हैं। कुछ मेन इंपॉर्टेंट सारे मैंने आपके लिए हाईलाइट कर रखे हैं। जैसे कि तुमने यहाँ पर देखा कि तुमने पढ़ा कि नंदू हाथी अपने झुंड के साथ रहता है। हाथियों के झुंड में केवल हथनियां और बच्चे ही रहते हैं। ध्यान रखिएगा, जो हाथी का झुंड होता है उसमें केवल हथनियां ही रहती हैं और उनके बच्चे ही रहते हैं। झुंड की जो सबसे बड़ी जो बुजुर्ग होती है हथनी, वो पूरे झुंड की क्या होती है, नेता होती है। तो ध्यान रखिए, जो सबसे बुजुर्ग और सबसे बड़ी हथनी होगी वो झुंड की क्या होगी, नेता होगी। एक झुंड में ध्यान रखिएगा 10 से 12 ही हाथी होते हैं और उनके बच्चे ही होते हैं, उससे ज्यादा नहीं होते। और हाथी जो होते हैं वो 14 से लेकर 15 साल की उम्र तक ही इस झुंड में रहते हैं और फिर वह वह झुंड क्या कर देते हैं, छोड़ देते हैं, अलग चले जाते हैं। वो क्या करने लग जाते हैं, अलग रहते हैं। वैसे ही ये पूरा का पूरा जो चैप्टर है वो नंदू के ऊपर है। तो आगे भी बोल रखा है कि नंदू भी जब 14 से 15 साल का हो जाएगा तो वो अपना झुंड छोड़ देगा। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा कि हाथी का जो झुंड होता है उसमें जो सबसे बड़ी हथनी होती है वो हाथी की झुंडों की नेता होती है और इस झुंड में केवल हथनियां और उनके बच्चे ही रहते हैं। और जो कि झुंडों की संख्या होती है वो 10 से लेकर 12 हथनियां और उनके बीच ही होती है, उससे ज़्यादा नहीं होती। और हाथी में जो 14 से 15 साल तक हो जाते हैं, जब तक ही वो अपने झुंड में रहते हैं, जब वो बड़े हो जाते हैं इससे तो वो झुंड से अलग होकर अकेले रहने लग जाते हैं। ये भी पॉइंट पूछे जा चुके हैं, ध्यान रखिएगा इन पॉइंटों को। ओके, चलिए नीचे की तरफ चलते हैं। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट और मैंने आपके लिए हाईलाइट कर रखे हैं तो देख लेते हैं एक बार इसमें और कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर देखो एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट ले रखा है कि बगुला जो है वो भैंस पर क्यों बैठा होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो चित्र में भैंस के ऊपर बैठा हुआ है, तो वो भैंस के ऊपर बैठ के क्या करता है कि भैंसों के ऊपर जो कीड़े मकोड़े जो कीट चल रहे होते हैं ना, वो बगुला उन्हें पकड़कर खा जाता है, जिससे बगुले को भोजन मिल जाता है और भैंस को क्या हो जाती है, कीड़े मकोड़ों से छुटकारा मिल जाता है, जिसके कारण दोनों को फायदा हो जाता है। इसलिए जो भैंस होता है वो बगुले को अपने पीठ के ऊपर बैठने देता है। ओके, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा।
यहाँ पर देखो पेपर से काट कर एक हाथी बनाना सिखाया जा रहा है। वैसे अगर आपने कभी हाथी पेपर से बनाया है तो ठीक है, नहीं तो आप यहाँ से देख सकते हो, बच्चों की तरह सीख सकते हो। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे की तरफ चलते हैं। आगे क्या बोल रखा है, तो यहाँ पर कुछ जानवरों की सभा हो रही है, उसमें से कुछ आपके बारे में बताई जा रही है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट नहीं है हमारे लिए, इसलिए छोड़ देते हैं इस चीज को। ओके, चलिए आगे की तरफ चलें। देखो यहाँ पर लिख रखा है, क्या आप जानते हो, क्या है चीज, चलिए पढ़ते हैं। लिख रखा है कि हाथी परेशानी आने पर एक दूसरे की, ध्यान रखिएगा, हाथी परेशानी यानी कि हाथी पे जब परेशानी आती है आने पर वो क्या करते हैं, एक दूसरे की वो मदद करते हैं, मतलब अपने साथियों की मदद करते हैं। आगे देखो लिख रखा है जैसे कि इंसान होता है जो समुदाय में रहता है, एक दूसरे की मदद करते हैं। फैमिली में अगर किसी को प्रॉब्लम हो जाए तो एक दूसरे की मदद करते हैं ना, उसी प्रकार से भी हाथी भी करते हैं। आगे क्या बोल रखा है कि अपने बच्चों की देखभाल और सुरक्षा के लिए एक दूसरे की सहायता भी वो लेते देते हैं, एक दूसरे की वो साथ भी देते हैं। ओके, तो ध्यान रखिएगा जैसे कि आपके घर में भी होगा कि कोई ना कोई बच्चों को पालने के लिए मदद करता है, सहायता करता है, एक दूसरे की हेल्प करता है। तो उसी के प्रकार से हाथी के समुदाय में भी ऐसा होता है, जो कि बोल सकते हो आप काफी उनमें मिलनसार हो, होता है वो। ओके, तो ये था आज का अपना थर्ड चैप्टर नंदू हाथी की कहानी, जहां से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मैंने आपके अच्छे अच्छे तरीके से समझाने की कोशिश करी है। चलिए नेक्स्ट चैप्टर की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट चैप्टर है आपका फोर्थ, अमृता की कहानी। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, जैसे कि आप देख सकते हो चित्र के अंदर कुछ दिखा रखा है, उन चित्र को मैं क्या है वो मैं आपको आगे समझाऊंगा। मेन प्रोबेबली आप यहाँ पर ये समझ लीजिए कि एक बुजुर्ग जो आदमी है वो कहानी बता रहा है अपने गाँव की। ओके, चलिए इसी के बारे में बात करी गई है। तो वो बोल रहा है कि ये जो बात है ना वो बहुत पुरानी है। कितनी पुरानी है, तो करीब करीब 300 साल पुरानी बता रहा है कहानी। ओके, चलिए क्या है, तो जो कि जो एक कहानी बता रहा है यानी कि जो किस्सा बता रहा है वो किस्सा क्या है, बिल्कुल सच है। जो कि बताया कि अमृता, जो ध्यान रखिएगा राजस्थान में जोधपुर के पास एक खेजड़ी गांव की रहने वाली थी। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। अमृता 300 साल पुरानी कहानी बता रहा है ये कि अमृता जो है वो राजस्थान के पास जोधपुर का एक जगह थी, वहां पर एक खेजड़ी गांव था, वहां पर रहने वाली एक क्या थी, महिला थी। उस गांव का नाम खेजड़ी क्यों पड़ा था उसके ऊपर चर्चा की जा रही है। क्यों? क्योंकि उस गांव में जो खेजड़ी नाम की एक वृक्ष होता था वो सबसे ज्यादा वहां पर पेड़ थे, इसलिए उस गांव का क्या नाम रख दिया था, रख दिया गया था, तो खेजड़ली उस गांव का नाम रख दिया गया था। ओके, आगे क्या लिख रखा है कि गांव के सभी लोग पेड़ पौधे और जानवरों का बहुत ध्यान रखते थे। गांव में बकरियां, हिरण, खरगोश, मोर और ना जाने कितने जानवर बिना किसी डर से घूमते थे। गांव वालों को बुजुर्गों की कई बातें आज भी याद थी। उनका कहना था कि अगर, देखिए यहाँ पर एक स्लोगन लिख रखा है, बहुत अच्छा स्लोगन है कि अगर पेड़ हैं तो हम हैं, पेड़ और जानवर हमारे बिना रह सकते हैं पर हम उनके बिना नहीं रह सकते। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये वाला स्लोगन देख के पूछ लिया जाता है कि ये किसका गांव का स्लोगन है, तो ध्यान रखिएगा ये खेजड़ली गांव वालों की बुजुर्गों का कहना था ये। ओके, आगे देखो एक पॉइंट लिख रखा है कि अध्यापक के लिए क्या लिखा है कि बच्चों को भारत के नक्शे में राजस्थान ढूंढने के लिए प्रेरित करें। ऐसा क्यों करा जा रहा है कि बच्चे को समझ में आ सके कि हमारे भारत में कौन सा राज्य किस दिशा में और कहां पर है, उन चीज़ों के बारे में उसको जानकारी मिल सके। यहाँ से क्वेश्चंस आपके EVS में बहुत पूछे जाते हैं। ओके, कई बच्चे आज भी ऐसे होते हैं जिनको पता नहीं होता कि कौन सा इलाका कौन से अलग-अलग राज्य, जो 28 राज्य हैं हमारे, वो कौन-कौन दिशा में है। ओके, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है, इसलिए हमें बच्चों को ढूंढने में उनकी मदद करनी चाहिए, उनको प्रेरित करना चाहिए। चलिए नीचे चलते हैं, कुछ और हाईलाइटेड पॉइंट पढ़ते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखो कुछ चित्र दे रखे हैं आपके अमृता के गांव के बारे में, और यहाँ पर देखो क्या है, पेड़ खतरे में है। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर एक राजा है जो कुछ कुल्हाड़ी लेकर आदमी खड़े हैं, उनसे कुछ बात कर रहा है। क्या बात कर रहा है? तो वो राजा जो था उसको अपने महल बनाने की कुछ लकड़ियों की आवश्यकता थी, तो राजा ने उस कुल्हाड़ी वालों से कहा कि तुम मुझे लकड़ी काट कर ला कर दो। तो वो लकड़ी काटने वहीं चले गए जहां अमृता का गाँव था। तो अमृता ने पूछा कि तुम यहाँ क्या करने आए हो? तो उसने कहा कि हम पेड़ काटने आए हैं राजा के महल के लिए। तो ये बात सुनकर अमृता के जो थे वो होश उड़ गए। तो उसने क्या करा, तो वह उन पेड़ों से, जिन पेड़ों को वो काटने के लिए उन लकड़हारियों ने चुना था, उन पेड़ों से वो क्या कर गई, चिपट कर खड़ी हो गई। लेकिन कुल्हाड़ी जो थे, जो लेकर खड़े थे, उसने काफी उस अमृता को डराया धमकाया, लेकिन अमृता फिर भी उन्होंने उसने पेड़ से वो नहीं हटी। लेकिन वो जो लकड़हार थे वो भी बेचारे परेशान थे। क्यों? क्योंकि राजा की बात बोली गई थी, अगर वो राजा की बात नहीं मानते तो उनकी भी जान को खतरा था। इसलिए उसने क्या करा, एक कुल्हाड़ी के वार से अमृता के पैर से खून बहने लगा। मतलब एक कुल्हाड़ी का वार करा अमृता के पैर पर, जिससे उसके पांव से क्या निकलने लग गया, खून निकलने लग गया और वो वहां गिर गई। लेकिन उसने फिर भी अपने, उसने क्या करा, पेड़ को नहीं छोड़ा। अमृता को देखकर उसकी बेटी, यानी कि जो अमृता थी और उसकी बेटियां थी, उस जो देखा उसने तो उसकी बेटियां और उसके गांव वाले, जो कि उसके गांव कितने थे, तो 300 लोग, ध्यान रखिएगा 300 या 300 से ज्यादा लोग जो थे वो भी क्या कर गए, पेड़ से लिपट कर अपनी जान देने लगे। जैसे कि अमृता को कुल्हाड़ी का वार लगा तो वहां पर उसकी मृत्यु हो गई थी। ऐसा देखने के बाद उनकी बेटियों ने और गांव वालों ने भी सब, सबों ने अपना अपना एक पेड़ चुन लिया, जैसे कि आप इमेज में देख रहे हो, और वो चिपक कर खड़े हो गए। और लकड़हारों ने क्या करा, पेड़ काटना था तो उन्होंने उस सबों आदमियों को भी काट दिया और पेड़ों को भी काट दिया। तो इससे अमृता और लगभग 300 से ज्यादा लोगों की जान चली गई पेड़ कटने की वजह से।
तो ये जब राजा को पता चला कि ऐसा क्या हो गया कि इतने पेड़ काटने के लिए इतने लोगों ने अपनी जान दे दी, तो राजा को पता चला कि यहाँ के लोग पेड़ों की काफ़ी रक्षा करते हैं और काफ़ी उनको पेड़ों से लगाव है। तो राजा ने फिर अपना आगे जाकर एक आदेश दिया कि इस इलाके में आज के बाद ना ही कोई शिकार करेगा और ना ही यहाँ पर कोई पेड़ काटेगा। ये सारी देखने के बाद राजा ने ये पूरा का पूरा आदेश दे दिया था। ओके, और वो जो गांव था खेजड़ेली गांव, वहां के लोगों को, जाति को क्या कहा जाता था? तो विश्नोई कहा जाता था। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। ओके, आगे चलते हैं कुछ और इंपॉर्टेंट पॉइंट। यहाँ पर देखो, राजा ने आकर जब देखा था तो उसने ऐसा पूरा आदेश दिया था कि इस इलाके में ना ही कोई शिकार करेगा और ना ही कोई पेड़ काटेगा। ओके, चलिए नीचे की तरफ यहाँ पर कुछ बातें लिख रखी हैं खेजड़ी वृक्ष के बारे में। क्या है? तो यह पेड़ रेगिस्तान इलाके में खूब पाए जाते हैं। ध्यान रखिएगा, ये पेड़ कहाँ पाए जाते हैं? तो रेगिस्तानी इलाके में खूब पाए जाते हैं। आगे चलते हैं, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा, इसे ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती। इस पेड़ की छाल से दवा, ध्यान रखिएगा, इस पेड़ की छाल दवा के काम आती है और इसकी लकड़ी को कीड़े भी नहीं लगता। ध्यान रखिएगा, ये जो पेड़ है पानी भी कम चाहिए, दवा भी बनती है इसकी छाल की, और इस लकड़ी यानी कि इस पेड़ को पानी के साथ साथ कीड़े भी नहीं लगते। ओके, आगे बोल रखा है कि इस पेड़ की जो फलियां होती है उनकी सब्जियां भी बनाई जाती हैं। इसकी पत्तियां वहां पर रहने वाले जानवर खाते हैं और इनकी छाया में कुछ तुम जैसे बहुत सारे बच्चे खेलते भी हैं। इतनी इंपॉर्टेंट बात नहीं थी, ऊपर वाली मेन इंपॉर्टेंट थी। खेजड़ी वृक्ष कहाँ पाए जाते हैं? रेगिस्तान इलाके में, जो कि उनकी जरूरतमंद से उसको पानी जो होता है आम पौधों से बहुत कम चाहिए होता है, जिसकी पेड़ की जो छाल होती है वो दवा के काम आती है और इसकी लकड़ियों में कभी कीड़े भी नहीं लगते। ओके, चलिए आगे मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट लिख रखा है कि अध्यापक के लिए क्या लिखा है कि बच्चों को बड़ों से जानवर और कीड़े मकोड़ों के बारे में जानकारी प्राप्त करने के लिए प्रेरित करें। पर्यावरण में हो रहे बदलाव के कारण पक्षियों की संख्या कम हो रही है, इस पर चर्चा करें। आपको भी पता है हमारे पर्यावरण में क्या हो रहा है, बदलाव हो रहा है, जिसके कारण जीव जंतुओं की संख्या क्या हो रही है, कम होती जा रही है। तो इस पर हमें क्या करनी चाहिए, संवेदनशीलता से बच्चों से बात करनी चाहिए, इसके पीछे कारण बच्चों को समझाना चाहिए। ओके, तो ये था आज के हमारे इंपॉर्टेंट तीसरा और चौथा चैप्टर। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। ओके, चलिए बाकी इससे आगे वाले क्लास में हम धीरे-धीरे बात करते रहेंगे, सारी चीजें मैं आपको धीरे-धीरे पढ़ाता रहूंगा ताकि आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाके वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिएगा। और साथ ही साथ में अगर आपने इस चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके साथ में जो बेल आइकन होगा उसको दबा दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।